नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel viralaastha में एक बार फिर स्वागत करता हूं। दोस्तों, दिवाली के महापर्व पर देवी लक्ष्मी सबके घर आती हैं और हम देवी लक्ष्मी को अपने घर लाने के लिए धनतेरस के दिन अनेक उपाय करते हैं। इस धनतेरस के दिन हम माता लक्ष्मी को अपने घर, अपने आंगन में रोकने के लिए कुछ उपाय बताएंगे, जिसको करने से हमारे घर में सुख और समृद्धि आएगी। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। धनतेरस पर आर्थिक तंगी दूर करने और धन समृद्धि बढ़ाने के लिए कई तरह के सरल उपाय किए जाते हैं। इस दिन साबुत चावल के 21 दाने लें और उनकी पूजा करके उन्हें लाल कपड़े में बांधकर घर की तिजोरी में रख लें। इससे धन की तंगी दूर हो जाएगी। धनतेरस की पूजा से पहले एवं बाद में दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर घर के चारों तरफ थोड़ा-थोड़ा छिड़कें। इससे घर में मां लक्ष्मी का आगमन होता है। धनतेरस के दिन यमराज के निमित्त घर में दीप दान किया जाता है। धनतेरस की शाम को मुख्य द्वार पर तेरह और घर के अंदर तेरह दीप जलाने होते हैं। इसके अलावा चाहे तो यह भी कर सकते हैं कि इस दिन तेरह दीप जलाएं और घर के सभी कोनों में रख दें। आधी रात के बाद सभी दीपकों के पास एक-एक पीली कौड़ियां रख दें। इसके बाद इन कौड़ियों को जमीन में गाड़ दें। ऐसा करने से आपके जीवन में अचानक से धन वृद्धि होगी। सोने से पूर्व दीपक जलाएं। परिवार के सभी सदस्यों के घर आने और खाने पीने के बाद सोते समय एक पुराने दीपक में सरसों का तेल डालकर उसे जलाया जाता है। फिर उसे घर के सभी जगह घुमाया जाता है और उसके बाद यह दीपक घर के बाहर दक्षिण की ओर मुख कर नाली या कूड़े के ढेर के पास रख दिया जाता है। इसके बाद जल चढ़ाकर दीपदान करते समय यह मंत्र बोला जाता है। मृत्युयाना पास हस्तेन कालेन भर्या स त्रयोदंसा दीपदान सूर्यज प्रियता मिति। धनतेरस के दिन सोना खरीदने का प्रचलन है। सोना नहीं खरीद सकते तो पीतल का बर्तन खरीदें। यह दोनों वस्तुएं नहीं खरीद सकते हैं तो धनिया खरीदें। खासकर धनिया खरीदकर उसे माता लक्ष्मी को अर्पित करना बहुत ही शुभ माना जाता है। मान्यता है कि ऐसा करने से धन का नुकसान नहीं होता। धन समृद्धि बढ़ाने के लिए कौड़ियां खरीदकर उसकी पूजा करते हैं और उसे तिजोरी में रखते हैं। कौड़ियां खरीदें और यदि वो पीले ना हो तो उन्हें हल्दी के घोल में पीला कर लें। बाद में इसकी पूजा कर अपनी तिजोरी में रखें। हल्दी की गांठ, इस दिन कुछ खड़ी हल्दी खरीदना भी शुभ होता है। शुभ मुहूर्त देखकर बाजार से गांठ वाली पीली हल्दी और काली हल्दी को घर ले आए। इस हल्दी को कोरे कपड़े पर रखकर स्थापित करें तथा शोषण पचरा से पूजन करें। यह भी धन समृद्धि को बढ़ाने वाला उपाय है।
खीर बतासे करे दान। धनतेरस के दिन यदि आप चीनी, बतासा, खीर, चावल, सफ़ेद कपड़ा आदि अन्य सफ़ेद वस्तुएं दान करते हैं तो आपको धन की कमी नहीं होगी। जमा पूंजी बढ़ाने के साथ ही कार्यों में आ रही बाधाएं भी दूर हो जाएंगी। इस दिन यदि आपके दरवाजे पर कोई भिखारी, जमादार या गरीब व्यक्ति आए तो उसे खाली हाथ न भेजें। आप कुछ न कुछ उसे जरूर दें। इससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपको समृद्धि का आशीष देती हैं। इससे आपको हर कार्य में अपार सफलता भी मिलेगी। इस दिन आप किसी मंदिर या उचित स्थान पर जाकर केले का पौधा या कोई सुगंधित पौधा लगाएं। जैसे जैसे ये हरे भरे और बड़े होंगे, आपके जीवन में भी समृद्धि और सफलताएं बढ़ेंगी। धनतेरस पर नई झाड़ू खरीद कर उसकी पूजा की जाती है। घर में नई झाड़ू लाने के अलावा आप किसी मंदिर या किसी सफाई कर्मी को अच्छी वाली झाड़ू खरीद कर दान कर सकते हैं। इससे माता लक्ष्मी आप पर प्रसन्न होगी। ऐसी मान्यता है कि झाड़ू घर से दरिद्रता हटाती है और इससे दरिद्रता का नाश होता है। धनतेरस के दिन घर में नई झाड़ू लाने के बाद इस पर एक सफ़ेद रंग का धागा बांध देना चाहिए। इससे माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है और घर की आर्थिक स्थिति सुधर जाती है।